Hello guys, welcome back to the Achiever Zone हम लोग यहाँ पर Algebra और Serts and Indices के बारे हम पढ़ रहे थे Serts and Indices का एक introduction आप लोग को last class के अंदर मिल चुका और वहाँ पर questions भी हम लोगों ने करे थे तो आज अगे पढ़ाएंगे कुछ Algebra के बारे भी चीज़ जानेंगे और यहाँ पढ़ना कैसे वो भी आपको पता है means किस तरीके से आप लोग पढ़ेंगे simple सा काम आपको करना है कि भाई सारे के सारे वीडियो पहले तो पूरे देखने है सुरू से लाज तक और जब वीडियो खतम हो जाता है फिर अब आप चाहें तो अपने नोट्स को बना सकते हैं अपर वापस से चीज़ों को देख कर तो इवार आप समझ जाएंगे और वापस से चीज़ों को देख रहे होंगे तो आप नोट्स को अच्छे से बना पाएंगे एक साथ करेंगे तो फिर ना समझ पाएंगे नोट्स बन पाएंगे इसको आपको ध्यान रखना है और साती साथ हमारे ग्रूप में जॉइन हो जाईए जो हमारा ग्रूप बना हुआ है वाटसेप का यहां पर टीचिंग इग्जाम से रिलेटड तो उस पर आप लोग को सारे की सारे इंफोर्मेशन मिलती रहेगा और गाइडेस उसी के अंदर मिलता रहेगा इसका जो लिंक के डिस्क्रिप्शन पर दिया हुआ है और इसके अलावा जिनी स्टुडेंट्स को बाकी के चैप्टर्स पढ़ने हैं या सीटेट से लिएट प्रीवेस चैक्टर्स को पढ़ना चाहते हैं जो मैं पढ़ा चुका हूँ तो उसको आप लोग प्लेइलिस्ट सेक्शन पर जाके देख सकते हैं हर चीज की मैंने प्लेइलिस्ट बना के रखी हुई है आप जयां और one by one sequence पे questions को लगाना इस्टार्ट करें वीडियोस देखना इस्टार्ट करें skip चीजों को नहीं करना है one by one ही देखें आप लोग ठीक है तो चलो भाई अपनी आज की class इस्टार्ट करते हैं और आज की class में पहला question ये देखें आपसे बोला गया है कि भाई root 2 की value 1.4142 है तो आपको value निकालनी है 2 root 2 plus root 2 plus 1 upon 2 plus root 2 और 1 upon root 2 minus 2 की question काफी आसान लग रहा है यहां पर और कुछ actual बहुत tough नहीं है देखें कुछ लोग को तो सीजा सीथा देख रहा है कि ये दोनों चीज़े add हो जाएंगे कि 2 root 2 plus root 2 कितना बन जाएगा 3 root 2 तो अगर आपको time चाहिए तो आप लोग भी try करके देखें भाई साथ साथ ऐसा कोई बड़ा question नहीं है आसानी से कर सकते हैं यहाँ पर क्या होगा आप दो तरीके से lcm ले सकते हैं कुछ लोग इसका actual lcm निकालेंगे जो थोड़ा सा कई लोग को थोड़ा कठी न लग सकता है और कुछ लोग सीधा कहेंगे सर ऐसी value पर हम lcm नहीं निकालते हैं हम सीधे-चीधे multiply करा देते हैं मतलब इसको अगर देखे तो हम ऐसा लिख देते हैं एंड देन क्या हो जाएगा प्लस आगे क्या होगा इधर से इधर root 2-2 हो गया और इधर क्या बचेगा 2 plus root 2 ऐसा हो गया अब देखो यहाँ पर कि भाई simple सी एक चीज जैसे ही add करोगे क्या cancel out हो जाएगी यहाँ पर चीज़ए प्लस 2-2 cancel out हो जाएगा numerator पर बचा कितना 3 root 2 3 root 2 बचा numerator पर प्लस इसदर क्या हो जाएगा 2 root 2 इधर और denominator पर देखना इसके a plus b a minus b actually वो नहीं root 2 minus 2 और इधर लेका है root 2 plus 2 अब जब इसको देखेंगे तो यह होगा root 2 का square minus 2 का whole square इस sequence आपको सही करना पड़ेगा so root 2 का square क्या होगा 2 और 2 का whole square क्या होगा 4 जैसे ही आप इसको solve करेंगे तो अब देखो यहाँ पर क्या होगा यह तो हो जाएगा 2 root 2 upon minus का 4 और पूरा divide होने के बाद इतना part जो अभी इन circle पर किया है यह minus का root 2 बचेगा ज्यादा तेज तो नहीं जा रहा है ना simple simple मैं one by one step बता रहा हूं writing गंदी हो रही है अगले वाले part पर समझ लें इस चीज को देखो कुछ इस तरीके से क्या मैंने आपको बताया कि सर जैसे ही आप इसको यहाँ पर देखेंगे आप इतना ही बोलेंगे कि जैसे ही आपने यहाँ पर इसको देखा कि कुछ ऐसा बना इस तरीके से कि भाई इधर देखा तो ये 2 root 2 बचा और इधर root 2-4 हो गया अब जैसे ही देखेंगे 2-4 क्या बसता है minus का 2 ठीक है न तो बचेगा 3 root 2 minus root 2 अब इस पे subtract हो जाएगी ये value तो क्या बचेगा 2 root 2 और root 2 की value पुट करते ही 2.8284 आएगा 1.4142 का just double आजाएगा सो सबसे पहली बात ये question सभी को clear है कोई doubt तो नहीं है आई होग सबको clear होना चाहिए और कोई भी type का दिक्कत फसनी नहीं चाहिए समझ पा रहे हो ना चलिए बहुत अच्छी बात है आगे बढ़ते हैं थोड़ा यहाँ पर multiple questions है आज तो सभी को समझते हैं तो one by one देखे में बहुत सारे question ये कफी easy question है यार इस पर ज्यादा कुछ नहीं है जैसे a दिया हुआ है और b दिया हुआ है आपसे पूछ रहा है one upon a plus one और one upon b plus one simple सी बात बता दो यार अगर a दिया है root two plus one तो a plus one की value कितनी हो जाएगी root two plus one plus one हो जाएगी तो क्या ये root two plus two हो जाएगी देखो a plus one की value किया है यहाँ पर root two plus two हो जाएगी अब यह writing कुछ ज़्यादा ही कराब बन रही है इस पर अटाते हैं इसको root two plus two आपको तो पता ही ये ना 1 upon a plus 1 और 1 upon b plus 1 इसकी value आपको यहाँ पर चाहिए, तो क्या होगा भाई, simple सा काम करें, value इसको put कर दें और answer निकालें, ठीक है, और जैसा ही करेंगे, कुछ answer ऐसा बन जाएगा, देखो कुछ ही नहीं इसके अंदर, बहुत simple है, यह LCM ले ले और LCM लेते ही, numerator and denominator same हो जाएगा, cut pit की answer 1 मिलेगा, और कई लोग का answer अभी तक आभी गया होगा, so confirm है इतना, किसी को कोई route तो नहीं है, I hope, सब कुछ clear हो रहा होगा, कहीं कोई दिकत, fuss नहीं रही होगी, so आगे बढ़ते हैं और questions देखते हैं, यह देखो, यह question, यह question काफी important type का question है, और यह कई बार repeat हुआ ह SSC के exams पर तो question बहुत ही बार आया है, थोड़ा ध्यान से पढ़ो क्या है, root 1 plus root के अंदर 1 plus root के अंदर 1 plus 1 and so on, infinity तक गया है, और आप तो कहरे है value निकाल दो, इसकी क्या होगी, चार option दिये हैं, और कैसे निकाल सकते हो, दो तरीके बनते हैं, एक तो बनता है basic तरीका जहां यहां पर आप इसको solve करके निकाल सकते हैं, तो जिन्होंने भी 10 तक पढ़ा हुए mathematics, उनको already solve करना आता है, आप यहां पर एक theorem लगा लेंगे, जिसको आप लोग बोलते है, शीजरा चारे प्रमे, शीजरा चारे theorem, और उसके थूरू आपका answer आ जाएगा, और एक होता है कि root के अंदर 1 plus 1 plus 1 and so on, मैं इस पूरे को एक value x consider कर लेता हूँ, पूरे को एक value x ले ली, और मैं कहता हूँ कि यहां से, इस तरफ से देखो, मैंने इसको थोड़ा सा part को break किया, तो क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, कि sir, यह जो part है, यह भी तो वही represent करता है, तो इसको मै x लिख सकता हूँ, so x equals root के अंदर 1 plus x, क्या यह ऐसा लिखना possible है, देख लो भाई, कोई doubt तो नहीं है, क्या ऐसा लिखना possible है, अगर possible है, तो अगले step पे मैंने square कर दिया, और जैसे ही square किया, तो x square equals root के अंदर 1 plus x का whole square हो जाएगा, x square तो ठीक है, और जहां तक root के अंदर 1 1 plus x के whole square की बात है, तो आपको पता है, root का square करने पर root हड़ी आता है, so this will be x square equals 1 plus x, confirm, सब कुछ एक तरफ ले आओगे, तो यह equation मिल जाएगा, अब आप देख पा रहे हो, कि इस equation में एक खास बात है, खास बात क्या है, यह ऐसा equation नहीं है, जिसके आप roots को break करके निकाल पड़ते हैं न हम लोग normal equation पर, तो वो चीज़ आप यहाँ पर करने ही पाऊगे, ऐसी condition पर लगाते हैं, शीदराचारे प्रमे, और शीदराचारे प्रमे यह कहता है, result उसका यह होता है, कि आप इसका, जो भी आपका equation था, इसकी line के general format से, या linear equation के general format से comparison करा दें, जैसे ही पर directly value put कर दें, ABC की और आपको यहाँ पर answer मिल जाएगा, तो भाई यहाँ पर क्या होगा, जैसे ही value put करेंगे आप, आपने का ABC की value रख दो यार, और solve करने पर क्या मिलेगा, 1.6, ठीक है, और यह जो answer आया है, लगबग आया हुआ, exact answer नहीं है, because root 5 की value अपने यहाँ पर 2. 2.2 ली हुई है, जो की exact value नहीं होती है, कि root 5 आपको पता एक irrational number है, कितना भी आगे तक जाएगा, तो कोई बड़ा issue नहीं है, बहुत छोटा सा difference पढ़ेगा, तो अब देखो 1.6 यह answer यहाँ पर नहीं लगा सकते, reason, option पर ही नहीं है, ऐसे में क्या करो कि options पढ़ो, और greater than 2 होना भी possible नहीं है, तो कोई doubt यहाँ तक तो नहीं है, समझ गया बात, यह था इसको solve करने का basic तरीका, कि आप basic questions को कैसे solve कर सकते हैं, अब इसको थोड़ा observation से करना ही कोशिश करते हैं, तो observation में कुछ चीज़ें समझो यहाँ पर, कि जैसे मैं इसको देखूँ, तो कुछ पता है कि यह root के अंदर 1 से थोड़ा तो यहाँ पर ज्यादा दिख रहा है, और अगर कुछ ज्यादा बढ़ रहा है, यहाँ पर कुछ extra देख रहा है, तो यह एक से छोटी value तो आने से रही और एक भी नहीं आएगी, तो क्या option number A और option number B यह दोनों eliminate हो जाएंगे, बोलो जाएंगे दर greater than 2 गनाने के लिए क्या condition है, कि अगर आप इसको greater than 2 करना चाहते हो, तो यहाँ पर यह जो part मैंने mark किया यह part, इसकी value 3 से भी जादा होनी चाहिए, इसकी value 3 से भी जादा होनी चाहिए, जब 3 से जादा होगी तब ही यह चीज़ बन सकती है, दो से जादा, question c है, यहाँ पर सही हो जाएगा, तो अब by observation भी से कर सकते हैं, कोई route तो नहीं है, समझ गया चीज़ को, very good, और बढ़ते हैं नए questions पर, जैसे कि यह question है, देखो इस तरीके question काफी repeat होते हैं, अब यहाँ पर solution भी साथ में दिया है, तो आप directly इसको समझी लें, question part इस पर इ plus लगा हुआ हर जगे पर, और कहा इसका answer बताएं, अब यहाँ पर जो main डोल प्ले करता है, वो यह number प्ले करता है, जो बार बार अंदर लिखा हुआ है, और repeat करता है, अगर आप देखा है, तो यह number अंदर लिखा हुआ है बार बार, आप इसको break कर सकते हैं, और कैसे break कर सक इस चीज का एक compulsion है, तो जैसे break करेंगे, तो अब इसके बाद क्या देखना है, breaking तो हो गई, 2 into 3 बन गया, अब doubt यह है कि answer 2 रखें, या फिर 3 रखें, तो यहाँ पर simple सी बात है, आप यह देखो, बीच का sign कैसा चलना है, आप देख पार हो, यहाँ बीच का sign कैसा है, प्ल नहीं बनेगा, तो answer नहीं आना, अब फिर वो नहीं आएगा, factor बनेगे नहीं, तो फिर एक तरीका और होता है, वो आगए, आपको बताऊंगा दी, तो देखो भाई, इसके बाद इसी का यह part दे दियागा, जा बीचे minus है, तो same चीज यार, 2 into 3, n into n plus 1 के form पर break करेंगा, क् चोटी value है, यानि कि 2, यह हो जाएगी यहाँ पर, इसका answer, तो बास समझ में आ गई, तो कब यह infinity तक जानेगा case, जब plus चल ला आए, या minus चल ला है, और अंदर जो number repeated है, उसके factor करने है, n into n plus 1 के form पर, तो कब ऐसे आएगा, यह चीज समझ गया है, confirm हैं सभी को, अब थोड यहाँ पर n into n plus 1 follow हो रहा है, नहीं हो पा रहा, तो n into n plus 1 के form पर इसके factor हो ही नहीं पाएंगे, नहीं होगे तो क्या होगा, एक formula आप लोगो यहाँ पर याद अपना होगा, यह formula दिखाई दे रहा है, और यह है क्या, formula यह कहता है कि आप यह देखने अंदर value बार बार repeat क्य divided by 2, यहाँ पर यह जो plus minus है, इसका मतलब क्या है, इसको समझो, अगर आपको बीच में हर जगे पर plus लगा दिखाई दे, तो आप यहाँ पर एक के पहले जो है plus लगा कर रखते हो, ठीक है, कब जब हर जगे पर plus लिखा दिखाई दे, और अगर आपको हर जगे पर minus लिखा इसी तरीके से repetition हो रहा है, value infinity तक जा रही है, और factor नहीं हो पा रहे, अगर minus case हो, तो भी आपको पता है कि बस यहाँ पर, जहाँ पर हमने अभी plus use किया, इसके जगे हम लोग minus use करेंगे, और यह जो method मैंने आपको बताया, यह जो formula बताया है, यह universal formula है, जो पहले आप अभी दो question करके आए हैं, जहाँ पर six को आपने break कर दिया था, एक बार plus में, एक बार minus पर, वहाँ पर भी आप same formula को apply कर सकते हैं, बट आप क्योंकि वहाँ एक easy trick available है, इसे आप कर सकते हैं, तो कोई मतलब नहीं बनता कि हम उस चीछ को वापस से lendी करें, फुड़ा extra ले जाएं, फाइदा कुछ होगा नहीं, that's why जहाँ पर जो आपको आसान लगे, आप उसे use कर सकते हैं, और अपना answer निकालने आप कैसे भी बढ़के, ठीक है, चलो, और बहुत साई चीजे हैं, उनको समझो, जैसे कि यह तो इसी का part था, तो देख लो यार, अगर कभी ऐसा आता है, कि minus वाले case में क्या होगा, तो यह answer बन जागा, already आपको बता दिया, मैंने पूरा hint दे दिया, अब इस चीज़ को देखो जा रहा, यहाँ पर क्या है, कि यहाँ पर क्या होता है, कि जो अंदर value लिखी है, बस वही आपका answer हो जाएगा, और यहाँ अंदर value क्या लिखी हुई ह 19, तो यही 19 आपका यहाँ पर answer बन जाएगा, तो क्या सभी को यह बात clear है, समय में आ जाती है, आ जाती है, तो बहुत अच्छी बात है, अगले type पर चलते हैं, बहुत सारे type बनते हैं, यह देखें, अब जैसे यह question है, यह देखो, अब ना पहले question जैसा है, ना दूसरे ज लग जा रहा है, तो यहाँ पर क्या है, value एक particular जगह पर जाकर रुख गई है, तो इसको करने का तरीका समझ लो, सबसे पहले तो square root count कर लिया, एक, दो, तीन, चार, पांच, और और पांच बार square root है, यहाँ पर, अब एक बात बताओ, एक square root का मतलब power half होता है, और सीधे मे इसको तरीका बता रहा होता है, तो इसको ऐसे याद रखो, एक square root का मतलब power half, 2 का मतलब 1 upon 4, 3 का मतलब 1 upon 8, 1 by 8, तो क्या होगा जारा, पांच बार में multiply करा हो, 2, 4, 8, 16, 32, 32 बने जा, 32 अब लिख लो, अब इसके fraction form पर इसको लिख दो, और numerator जो लिखो, इसससे एक कम लिख पर रखतो, जो आया वही answer, फिर समझो, base जो है, वो base की जगह पर ही रहेगा, और जो power रहेगी, वो fractional form पर रहेगी, fractional form पर लिखते समय ध्यान ये रखें, कि square root आपको count करने हैं, अब जैसे या 5 बार था, तो मैंने 2 बार 5 का multiply करा है, 32 आया, उसको fraction के denominator पर लिख दिया, और उपर लिखी value क्या होगी, एक कम रखनी है आपको हमेशा, और अगर कभी आपको ये दिखाई दे कि भाई, पांच बार नहीं है, चार बार है, तो जैसे दो चार बार repeat होता, चार बार इस बार उटता था, दो चार छे आठ, आठ बनता, उपर पावर एक कम, तो दो चा होता, तो चार बार नहीं होता है, तो जैसे दो पावर एक तो जैसे करे मुखे रहे हैं, उर देखते है, अब और क्या बनता है, ये एक लिया से question बनते हैं और ये कई बार आते हैं आपके exam पर एक question बहुत repeat हुए हैं तो इनको भी जरा समझ लो जैसे इनको जब आप लोग कर रहे हैं तो थोड़ा सा दिमाग लगाएं जैसे 2.89 है power 0.5 है आपको पता है कि 2.89 की power 0.5 0.5 होने का मतलब होता है power half और power half का मतलब क्या होता है यहाँ पर power half का मतलब यहाँ पर होता है कि square root ठीक है 0.5 का मतलब है power half और power half का मतलब है square root और यह देखे 17 का square है बाद point लगा हुआ है तो यह किसका square हो जाएगा 17 ना होकर यह हो जाएगा 1.7 का whole square तो value से बाहर 1.7 आ जाएगी पहला यहाँ देखे 2-0.5 का whole square 0.5 का square 0.25 होता है तो क्या यहाँ से value 1.75 आ जाएगी root 3 की value 1.732 होती है यह हो गया clear और यह जो दिख रहा है 0.0008 इसको जब आप solve करेंगे तो आप कहेंगे कि sir आप इसको कुछ ऐसा लिख सकते हैं जैसे 8, point मैं हटा रहा हूँ तो upon में क्या होगा 3 बार 0 अब 8 का cube root क्या हो जाएगा 2 और 10 का cube root कितना हो जाएगा यह तो value क्या बचेगी यहाँ पर 0.2 बचेगी तो सारी की सारी values तो आप लोग को यहाँ पर दिखी गई अगर सब value दिख गई तो अब ascending order में लगाना हो यह descending order लगाना बहुत easy है ascending को हिंधी हम बोलते हो आ रोही क्रम मीन बढ़ता हुआ order पहले छोटा, फिर बड़ा, फिर उससे बढ़ा, फिर सबसे बढ़ा descending को बोलते हो अ और रोही क्रम घडता हुआ क्रम पहले बड़ा फिर शोटा फिर शोटा इस तरीके से तो आप किसी भी order पर इसको manage कर सकते हो बस एक बार आपको चीजे समझ में आ जानी चाहिए clear है बात तो अब यहां पर order बनाना चाहें तो यह आपका order बना हुआ है असानिस बना लो गया कोई need नहीं एक question ऐसा ही और है इसको देख लो अब इनमें दिक्कते रहती हैं कई बार student को तो अच्छे समझ नहीं यहां पर मेरे भाई देखो अगर तो चार value दिखाई दे रही हैं और सबकी सब route पे हैं एक को छोड़के तो यहां पर जो चीजें आप directly alignment कर सकते हैं उसको पहले तो समझ लें आप यहां पर बड़ा चोटा क्या पूछा गया है विच आफ दे लार्जेस्ट इनवे लार्जेस्ट को नहीं यह पूछा गया अब देखो या इस टाइप के questions को करने का कोई कि एक set rule नहीं होता कि आप हमेशा यह चीज लगा दे और answer आ जाए यहां पर आपको क्या करना होता है कई बार hit and trial भी चलता है एक जगे आप तरीका लगाएंगे दुसरी जगे नहीं लगाएंगे तो आपना mind use करना है देखो मुझे एक बात तो पता है कि 2 का cube root यहां पर चायद किसी को नहीं याद होगा लेकिन square root 3 का आपको सभी को याद होगा 1.73 होता है ठीक है 1.732 अचा 1.5 भी दिख रहा है तो एक बात तो clear हुई कि 1.5 और 1.73 में कौनसी value बड़ी हो गई यहां पर 1.5 तो बड़ी नहीं है 1.73 बड़ी हो सकती है आगे देखें कि बाई cube root of 2 की बात करें और cube root of 5 की बात करें इनको थोड़ा सा समझेगा यहां पर कि चीज़े क्या होने वाली है इन दोनों में आप बता सकते हो क्या कि cube root of 2 and cube root of 5 पर कौन बड़ा होने वाला है औव्यस सी बात है cube root of 5 तो यह भी यहां पर answer नहीं होगा अब बड़ा चाहिए दो च क्या होता है square root का मतलब यहां पर शोड़ा सा 2 लिखा होता है आप क्या करें इसका जो nth root है जैसे यहां 2 दिख रहा है और 3 दिख रहा है इसको आप equal करने और equal करने के लिए best method होता है LCM बनाए लCM बनाएंगे तो आप इसका nth root जो है वो 6 बना दे मिन 6th root करना है और अंदर cube बना अगर 2 को हम 4 बनाते तो अंदर square करना पड़ता 2 को हम 8 बनाते किसी particular case में तो अंदर power 4 करना पड़ता मिन वही है अगर बात की वापस से expand करने पर same result आ जाना चाहिए आपको अच्छा इधर देखो क्या किया 3 को 6 बनाया तो यहां पर क्या होगा 5 का square बन गया क कोई आउट तो नहीं है जैसे यह बन गया तो देखो इसका nth root आपस में equal हो गया अब जिसके लिए अंदर लिखी value बड़ी होगी वही आपका answer हो जाएगा किस पर बड़ी है 5 का square 25 होता है और 3 का cube 27 होता है nth root की जगे पर क्या है 6 root है और जिसका अंदर value बड़ी वही हो सकता है किसी particular जगे फिर मैं इस method का utilization ना भी करूं और आसान तरीके से हो रहा हो तो ऐसा कोई particular case follow करके मन चलना कि यार हमेशा यही रहेगा यह depend करेगा condition के according समझ गया बात चलो और चीजे समझते हैं देखो यार एक question इस तरीके से बनता है यह question भी आपका exam पर पूछे आ सबके बीचे प्लस लगा है अब सिंपल्स काम किया करें ट्रिक कहती कि इनका multiply कराते जाएं 11 इंटू 2 कितना होता है थर्टी सेवन इंटू 6 कितना होता है 42 और 8 इंटू 5 कितना होता है 40 अब देखो यह अगर ऐसा बन गया तो क्या पूछा गया है smallest कौन सा है जिसकी value सबसे सबसे चोटा होगा कब प्लस होने केस में सबसे चोटा क्या है रूट 11 प्लस रूट 2 है और अगर greatest पूछे तो यह greatest है so this one is smallest and this one is greatest ठीक है तो यह smallest पूछा गया था तो रूट 11 प्लस रूट 2 हो जाएगा option नमबर डी सही हो गया कभी अगर minus बन जाए तो क्या करोगे तो यह पर यह minus बनता है तो जेस्ट उल्टा हो जाता है कि जो value बड़ी आई होती है वो छोटी और जो छोटी आई होती हो value बड़ी हो जाती है so basic calculation नमबर जाना बुक पे सी calculations मिल जाएंगी आपको बड़ी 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 उनसे फाइदा नहीं होगा यार time-based होता है 15 और 7-5 कितना होता है 35 13-11 कितना होता है 149 17 कितना होता है मुझे नहीं पता लेकिन मुझे नीडी नहीं पड़ेगी ग्रेटेस पूछा गया जो सबसे छोटी value आनी वही answer रूट 5-3 खतम करो आगे बड़ो कहां सोचोगे इतना कि क्या multiplication क्या चोटा क्या बड़ा जो और सीरियस समझें अब क्या है कुछ basic algebraic formula है इनको आपको याद रखना है और इस पर बेश दम लो questions next time पर लगाने वाले हैं तो basic formula क्या है जैसे सबसे पहला formula a plus b का whole square और a minus b का whole square सभी को आता है अब अगर a plus b का whole square plus a minus b का whole square पूछें तो इनको add कर दें जैसा ही add करेंगे त 2ab से 2ab cancel out तो क्या है 2 times a square plus b square बनेगा अगर किसी case में आपको इने subscribe करना पड़ जाए तो यह 4ab बनेगा भाई करके देखो अब यह मैं बता क्यों रहा हूं यह बता इसलिए रहा हूं कि इन formula का use exam में questions को short करने में होता है तो लगता तो है कि सर क्यों बता रहे है तो अपने पड़ गया हो बिल्कुल याद हो गई हो ठीक है तो यह बना आपके लिए अब इसके बाद यह formula इसी से बने हुए दो formula आ गए यह क्या बनते हैं कि जैसे अब यह आपने पढ़ा ना कि इसा कुछ अब यह अपने जोड़ा था उसी को मैंने transfer किया कि a plus b का whole square में अगर 4ab कम कर दें तो क्या आएगा a minus b का whole square doubt है तो किवल expand कर लो ठीक है दिख जाएगा और a minus b के whole square में अगर 4ab add कर दें तो a plus b का whole square directly समयन में आ रहा होगा आपको इसमें कोई rocket science तो है नहीं very simple आगे बढ़ें यह देखो a square minus b square सभी को याद होता है a plus b a minus b a plus b plus c का whole square तो यह a square plus b square plus c square plus 2ab plus b c plus c है a cube plus b cube a cube minus b cube इनको सब को याद करने a cube plus b cube के दो formula और बन चाते है a cube plus b cube a cube minus b cube के यहां से कैसे a plus b cube का formula और a minus b cube का formula आप सभी को याद है दोनों को दोनों formula अब यहां से transfer करके दो formula और बन जाते है a cube plus b cube के ठीक है तो इसको भी आप लोग ज्यान रखेंगे कि अगर कभी भी ऐसे आता है तो चीजों को आप कैसे कर सकते है ठीक है बस bracket open करे जैसे यह पूछा गया तो इस पूछा गया तो इसको दूसरी तरफ तरफ तो यह भी क्या होगा exam में calculation को short करने में अभी नहीं समझ में आया का लेकिन exam पर समझ में आता है यह practice कराओंगा तो देखेगा ठीक है तो transfer करने के बात क्या होंगे वो दो formula आपके यह बन जाएंगे तो इनको भी आप याद कर ले नो डाउन कर ले भाई जो भी formula यह बता रहा हूं यह अगली class हम बिल्कुल याद होने चाहिए बिल्कुल अच्छे से याद होंगे तब ही आप चीज़े कर पाएंगे और यह दो formula बनते हैं actually formula एक ही है उसके दो form है यह cubic formula important होता है aq plus bq plus cq minus 3abc equals this one a plus b plus c record में a square plus b square plus c c square minus a b minus bc minus c a और इसी का एक format यह भी बनता है दोनों के दोनों सेम format है ठीक है इसको आप लोग याद रखें और यहाँ पर एक चीज़ और आ जाती है कई बार कि अगर a plus b plus c zero हो तो क्या होगा तो aq plus bq plus cq के वेज़े तो वो भी आप आगे पढ़ेंगे देखेंगे question आप अब बता तो आपको दूगा है अभी बता दिया नोट कर ले ना तो भाई आज इतना ही रखेंगे क्योंकि formula ज्यादा नहीं थे हमारे पास इतना ही है जो बहुँ जादा इस्तमाल होने वाले हैं आप लोग के exam पर तो इसकी आप practice कर ले और सारे के सारे जो वीडियोस हमार ग्रूप हो या हमारा जो अभी ग्रूप बना हुआ है यह सीटेड एक्जाम के लिए जो ग्रूप बना हुआ है मेरे जितने भी social media handles, ffb profile, instagram सब कुछ सारे link description पर दिये हैं सारी की सारी कांग पिजी डिस्क्रिप्शन पर वहाँ जाओ देखो और follow कर सकते हो आप लोग ठीक